हेलो गाइस, welcome back. आप सभी का स्वागत है न्यू ऑप्शन चैनल पे। साथियों, मेरी टीम के कुछ दोस्तों का कॉल आया था कि सर जो AGREMENT है, जैसे किसी ने पार्टिकल बाय किया तो AGREMENT कहाँ से रिसीव होगा, क्या मेल के ऊपर आएगा, क्या कंपनी से कॉल करके लेना पड़ेगा या कहाँ से रिसीव होगा, ठीक है। तो मैंने सोचा कि सभी को मैं अपडेट डाल दूँ क्योंकि काफ़ी दोस्तों को पता ही नहीं है कि AGREMENT मिलता कैसे है। AGREMENT क्या है, जो कंपनी के साथ आप sale and lease back model पे जो आप पार्टिकल बाय करते हो साथियों, उसके कंपनी के AGREMENT बनाती है टेन ईयर्स का, ठीक है। वो AGREMENT आप लोगों को देती है कंपनी, वो कैसे देती है, कैसे DOWNLOAD करना है वो मैं आप लोगों को बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और जिन दोस्तों ने अभी तक अकाउंट्स नहीं बनाए तो आप सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर मेरे पास Whatsapp पे मैसेज डालिए या कॉल कीजिए, मैं आपको लिंक भेज दूंगा और आप अकाउंट बनाकर अपने पार्टिकल बाय कर सकते हो ताकि आपको मंथली एक रेंट मिलता रहे टेन ईयर्स के लिए और आपको भी जो है AGREMENT मिलेगा, ठीक है। तो चलते हैं। सबसे पहले आपने अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है। जैसे मैंने ये अभी मेरी टीम से किसी पर्सन की है तो आपको आईडी लॉगिन कर लेनी है। आईडी लॉगिन करने के बाद आप सामने थ्री लाइन आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, है ना, abacus के बिल्कुल साथ में, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप सामने देख पा रहे होंगे कुछ ऑप्शन निकल के आएंगे, तो आपने परचेज डिटेल के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। परचेज डिटेल के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हो एक सामने दोबारा पेज निकल के आएगा जहाँ पर आपका ऑर्डर आईडी नंबर रहेगा। जो आप पार्टिकल बाय करते हो उसका एक ऑर्डर आईडी नंबर आता है कि आपका जो पार्टिकल है वो कहाँ पर किस तरीके से यूज़ हो रहा है या उसका नंबर क्या है, ठीक है। सामने आपका अमाउंट आ जाएगा, आपने कितने पार्टिकल बाय किए हुए हैं, ठीक है। आप इसको इस तरफ खिंचकाएंगे, आपके पास एक टीबी है, दस टीबी है, जितने भी टेराबाइट है साथियों उसका AGREMENT यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। दूसरा एक हो रहा है, अब जैसे मान लीजिए अभी एक टेराबाइट है जिसने बाय किया है और वो दो दिन बाद दो पार्टिकल और बाय कर लेता है तो उसका AGREMENT अलग बनेगा। जितनी बार आप अलग टेराबाइट बाय करेंगे, जो ब्लॉक्स बाय करते हो, जितनी बार आप ब्लॉक्स बाय करेंगे, अपग्रेड करेंगे, हर बार आपका एक न्यू AGREMENT बनकर तैयार होगा, ठीक है। तो इस तरफ आपने इसको खींच लेना है, तो आप सामने देख पा रहे होंगे यहाँ पर बिल है और AGREMENT है, ठीक है। जो आप पेमेंट करते हो कंपनी के पास, जब आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाती है, जब आपको पार्टिकल मिल जाते हैं, ब्लॉक्स मिल जाते हैं, तो आपका एक बिल जनरेट हो जाता है विद जीएसटी का। तो अगर आप चाहते हो कि जीएसटी बिल लेना तो आप यहाँ से जीएसटी बिल को DOWNLOAD कर सकते हो, और AGREMENT अगर आप चाहते हो तो आपको AGREMENT आपको यहाँ से DOWNLOAD करना है, ठीक है। DOWNLOAD करने के लिए करना है कि आपको AGREMENT के ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे AGREMENT के ऊपर क्लिक करेंगे तो नया पेज निकल कर आप लोगों के सामने आ जाएगा, ठीक है। तो आप चाहे इसको आप पढ़ सकते हो, तो इसको आप पढ़ सकते हो, और सामने DOWNLOAD पीडीएफ का आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे, तो आपने DOWNLOAD पीडीएफ DOWNLOAD करने के लिए आपको DOWNLOAD पीडीएफ के ऊपर आपने क्लिक कर देना है।
आप जैसे डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो जो आपकी पीडीएफ है साथियों वो यहाँ से डाउनलोड हो जाएगी। तो आपने दोबारा से डाउनलोड अगेन कर देना है सिंपल, ठीक है। तो ये आपकी जो पीडीएफ है, जो AGREMENT है वो आपका डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप AGREMENT को आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो और इनवॉइस बिल जो जीएसटी बिल है वो भी आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है। और अगर आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई भी कंफ्यूजन रहती है तो सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप मेरे पास कॉल कीजिए। Abacus VP broadband data centre के ऊपर वर्क कर रही है साथियों। इंडिया के अंदर सिटी वाइज जो है ये एज डेटा सेंटर लगा रहे हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि गवर्नमेंट की गाइडेंस के अनुसार अपना जो डेटा है 2026 के बाद जो फॉरेन की कंपनियाँ थी जैसे गूगल डेटा सेंटर, ठीक है, Amazon data centre, Microsoft data centre, इन डेटा सेंटर में अपना डेटा जाता था। तो 2026 के बाद गवर्नमेंट की गाइडेंस के अनुसार डेटा नहीं जाएगा, तो उसके लिए जो डेटा सेंटर की जरूरत अपने इंडिया के अंदर थी और ऐसी कंपनी की जरूरत थी जो डेटा सेंटर के ऊपर काम कर सकती हो, जिनको नॉलेज है डेटा सेंटर के बारे में। तो गवर्नमेंट ने VP BROADBAND को इसकी परमिशन दी है कि आप डेटा सेंटर बनाइए और हमारा जो डेटा इंडिया का वो आपके पास स्टोरेज रहा करेगा। इसलिए कंपनी ने यहाँ पर अपने डेटा सेंटर बनाने चालू कर दिए हैं। इंडिया के अंदर हाइपर स्केल डेटा सेंटर भी कंपनी के लग रहे हैं और साथ में एज डेटा सेंटर भी कंपनी के लग रहे हैं, ठीक है। तो अधिक जानकारी के लिए मेरे पास सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल कीजिए कि एसएलबी मॉडल क्या होता है, आप कैसे डेटा सेंटर के साथ मिलकर बिजनेस कर सकते हो, ठीक है। ए टू जेड जानकारी मैं आपको बता दूंगा। तो सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉल कीजिए और कैसे आपका AGREMENT download करते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Take care, bye bye.